हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के मॉड्यूल में देखेंगे कि जो हम theme डेवलप कर रहे हैं, जो हम कस्टम theme बना रहे हैं, खुद की theme को आप बना रहे हो, उसमें आप पेज को एक्टिव कैसे रखेंगे। एक्टिव रखने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कि आपने वेबसाइट को ओपन किया तो वहाँ पे होम पेज आपके सामने एक्टिव होना चाहिए। कोई भी कलर दे दें, कोई भी बैकग्राउंड सेट कर दें, इस टाइप का काम अपने को करना है। मान लीजिए आप अबाउट अस पेज पे गए तो अबाउट अस पेज आपका एक्टिव होना चाहिए। अगर आप कोर्स पेज पे गए तो कोर्स पेज एक्टिव होना चाहिए। एक्टिव होने का मतलब है कि वो जो navigation है, जो आपका मेन्यू है, वो थोड़ा सा हाईलाइट होके कलर चेंज हो जाए। तो कैसे आप इस प्रोसेस को अप्लाई करेंगे? क्योंकि लॉजिक यही होता है, आप कोई भी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो जिस पेज पे मैं क्लिक करता हूँ वो पेज थोड़ा हाईलाइट हो जाता है, उसके बाद उसका डेटा खुल जाता है। तो पेज तो यहाँ पे भी खुल रहा है, और उस पेज के नाम को हाईलाइट कैसे करेंगे, उस मेन्यू को कैसे हाईलाइट करेंगे, उस मेन्यू जो आपने क्लिक किया उसको कैसे हाईलाइट और कैसे एक्टिव करेंगे, ये पूरा हम प्रोसेस क्या करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे, जिससे आप लोगों के सामने चीजें क्लियर होंगी कि मैं जो करंट पेज मेरा ओपन है उस पेज के लिंक्स को मैं कैसे एक्टिव करूंगा। ये पूरा प्रोसेस मैं क्या करने वाला हूँ, देखने वाला हूँ। ये पूरा प्रोसेस मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा जिससे आप लोगों के सामने चीजें क्लियर होंगी। देखिए ये है अपनी वेबसाइट जो हम बना रहे हैं, कस्टम theme है अपनी आईआईपी एकेडमी नाम की या WsCube Tech नाम की हमने theme को क्या कर रखा है, बना रखा है। यहाँ पे देखिए मैं होम पे क्लिक करता हूँ, होम पेज खुल जाता है। यहाँ पे अबाउट पे क्लिक करता हूँ, अबाउट पेज, गैलरी पे क्लिक करता हूँ, गैलरी खुल जाता है। खुलता है पेज, गैलरी ऊपर यूआरएल में भी जाता है। मुझे ये थोड़ा हाईलाइट चाहिए, जो ये जो नाम लिखा हुआ है ये थोड़ा हाईलाइट हो जाए। मैं चाहता हूँ इसके पीछे बैकग्राउंड ब्लू हो जाए और इसका कलर व्हाइट हो जाए। तो किस प्रोसेस से क्या लॉजिक लगाएंगे कि जिससे ये अप्लाई हो जाएगा, ये पूरा हम प्रोसेस क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, जिससे आप इसको अप्लाई कर पाएं। तो मैं अगर वेबसाइट को ओपन करता हूं और ओपन करते ही यहाँ पे कौन सा लिंक एक्टिव होना चाहिए, यहाँ पे होम वाला लिंक एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि होम पेज पे भी यही खुलता है और वेबसाइट को ओपन करते हैं तब भी यही खुलता है। तो इसमें आपका होम का लिंक एक्टिव होना चाहिए। क्या प्रोसेस होगा, क्या लॉजिक होगा, वो मैं अभी क्लियर करता हूं। देखिए जब भी आप navigation बनाते हैं, जब भी आप मेन्यू बनाते हैं, जैसे होम, अबाउट, कोर्स, गैलरी, तो इसमें एक क्लास अप्लाई हो जाती है। देखिए मैं अभी इंस्पेक्ट करके दिखा देता हूं। यहाँ पे देखेंगे तो एक करंट पेज करके क्लास अप्लाई है। इसके अंदर आप देखेंगे करंट पेज पेरेंट है। तो करंट पेज पेरेंट केवल करंट पेज के लिए, मतलब जो आपका पेज ओपन है उसके लिए है। जब आप क्लिक करेंगे तो ये क्लास उस पर अप्लाई नहीं होगी। अगर ये क्लास केवल करंट पेज मतलब होम के लिए है, देखिए दूसरे पे नहीं हो रहा ये। अब जब मैं अबाउट पे क्लिक करूंगा तो ये होम से हट जाएगी। देखिए होम से हट गई है। पर अबाउट और इन पे कौन सी क्लास अप्लाई हो जाती है, current menu item नाम, नाम की एक क्लास अप्लाई होती है। देखिए यहाँ पे दिख रही है current dash menu dash item नाम की क्लास किस पे अप्लाई है अभी, अबाउट पे। और अबाउट पे क्यों है, देखिए क्योंकि अबाउट अस पेज अपने सामने क्या है, ओपन है। तो हम इस लॉजिक से यहाँ पे क्या करेंगे, सीएसएस का यूज करेंगे और इसके navigation के लिंक को एक्टिव कर देंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, वेबसाइट को ओपन करता हूँ। देखिए वेबसाइट को ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे देखता हूँ तो इसमें जो क्लास अप्लाई होती है वो देख लेता हूँ मैं। यहाँ पे करंट पेज पेरेंट करके क्लास है, मैं इस क्लास को कॉपी करता हूँ। सबलाइन में जाता हूँ जहाँ पे मैं काम कर रहा था। देखिए ये मेरी वेबसाइट थी, यहाँ पे डब्ल्यू पी कंटेंट के अंदर theme के अंदर जाता हूँ और यहाँ से अपनी theme जो कस्टम theme है उसके अंदर जाके सी एस एस के अंदर स्टाइल डॉट सी एस एस में चला जाता हूँ। और यहाँ पे जाके मैं यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ इसको बनाता हूँ और इसके अंदर मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ। देखिए पहले ये क्लास देख लेते हैं किस पे है, एल आई पे अप्लाई हो रही है, अपने को ए टैग को टारगेट करना है। अगर ये एल आई पे हो रही है और ए टैग को टारगेट करना है तो इसके अंदर आप यहाँ पे स्पेस देके लिखेंगे ए। तो करंट पेज जो है अपना करंट पेज पेरेंट मतलब होम पेज का ए टैग मतलब एंकर टैग को टारगेट करना है और वहां पे जो भी बैकग्राउंड देना चाहते हैं तो मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ रेड। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे जाके और कंट्रोल शिफ्ट आर करिएगा, कंट्रोल शिफ्ट आर करते देखिए इसका बैकग्राउंड दिख जाएगा रेड। और यहाँ पे देखिए मैं अभी इसके अंदर कलर दे देता हूँ व्हाइट, तो मैंने यहाँ पे कलर को क्या दे दिया, व्हाइट दे दिया। और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, देखिए अभी आपका कलर भी व्हाइट हो जाएगा। देखिए व्हाइट हो गया और थोड़ी पैडिंग मैं अप्लाई कर देता हूँ, पैडिंग जो चारों तरफ से क्या करेगा, गैप ले लेगा टेन पिक्सल। देखिए तो आप नोटिस करिए जो इसके अंदर पैडिंग भी अप्लाई हो गई, तो मतलब इसका मतलब ये मुझे दिख रहा है कि होम पेज एक्टिव है। अब मैं अबाउट पे जाता हूँ तो अबाउट पे जाते ही देखिए होम से हट गया, मगर अबाउट एक्टिव होना चाहिए। ये कैसे होगा, ये भी लॉजिक लगाना पड़ेगा ना। तो मैंने क्या कहा था कि अबाउट के अंदर एक क्लास अप्लाई हो जाती है, जैसे ही आप क्लिक करते हैं WordPress एक क्लास को अप्लाई कर देता है। देखिए यहाँ पे current menu item मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे और ये भी मैं साथ में ही टारगेट कर लेता हूँ क्योंकि दोनों पे काम सेम करना है। और यहाँ पे स्पेस देके ए, तो क्लियर है, दोनों का काम यही है, बस ये होम पेज को टारगेट कर रहा है। फर्स्ट टाइम जैसे अबाउट पे क्लिक करते हैं तो ये हट जाता है, फिर उसके बाद ये क्लास उसके अंदर ऐड हो जाती है। अब देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो अपने अबाउट वाले पेज पे वो चीज आ जाएगी। देखिए मैं गैलरी पे करूंगा, गैलरी पे आ जाएगी, कोर्स पे क्लिक करूंगा कोर्स पे आ जाएगी, कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे कॉन्टैक्ट पे आ जाएगी, होम पे क्लिक करेंगे होम पे आ जाएगी। तो इस प्रोसेस से मैंने क्या किया, टारगेट कर लिया कि कौन सा लिंक एक्टिव है, कौन से पेज पे आपने क्लिक किया जो एक्टिव है वो मैंने देख लिया और देखने के बाद मैंने इस प्रोसेस को क्या कर दिया, अप्लाई कर दिया। तो आप सीएसएस की कोई भी प्रॉपर्टी आप लगा सकते हैं, मैंने तो बैकग्राउंड दिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई इमेज लगाना चाहते हैं, कोई भी ऐसा काम करना चाहते हैं जो इस पे अप्लाई हो सके। जस्ट एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मुझे इसको बॉर्डर देना है बॉटम से, कलर रेड कर देता हूं एक बार, मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं कि मैंने कलर रेड कर दिया इसका, और मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, बॉर्डर दे देता हूँ बॉटम से। देखिए border bottom one pixel solid red, तो मैंने ये बॉर्डर भी दे दिया एक बार। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए तो कुछ इस टाइप से आ जाएगा, इस टाइप का भी डिजाइन बना हुआ था। मैं अबाउट पे क्लिक करूँगा तो अबाउट पे आ गया। देखिए मैं गैलरी पे करूंगा, गैलरी पे आ गया। तो लॉजिक क्लियर समझिएगा कि अगर आप होम पेज पे होते हो तो ये कॉल हो जाता है करंट पेज पेरेंट, मतलब वो देखता है कि अपना अपना पेरेंट पेज कौन सा है, मतलब होम पेज कौन सा है, उस पर ये क्लास लगा के देता है, ए टैग को टारगेट किया, ये अप्लाई हो गया। और जब आप पेजेस पे क्लिक करते हैं, जैसे अबाउट पे क्लिक किया आपने, गैलरी पे क्लिक किया, तो गैलरी पे एक क्लास अप्लाई हो जाती है। मैं बार बार बता रहा हूं आपको, क्लास का नाम है current dash menu dash item. ये क्लास अप्लाई हो जाती है, यहाँ पे अप्लाई हो गई है और स्पेस देके, तो मतलब इसके एंकर टैग, मतलब इस गैलरी पे वो चीज क्या होने वाली है, अप्लाई होने वाली है। और देखिए यहाँ पे दिखा भी रहा है कि ये प्रॉपर्टी यहाँ पे हमने जो लिखी थी वो यहाँ पे आ रही है।
तो अभी के पार्ट में ये क्लियर हो गया होगा कि जो जिस पेज पर आप क्लिक करते हैं उसको एक्टिव कैसे करेंगे, उसके मेन्यू को एक्टिव कैसे दिखाएंगे, उसमें कलर background कैसे चेंज करेंगे, ये सारी चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much guys.